Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Power Series टॉपिक। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को लिमिट्स के कॉन्सेप्ट से अवेयर नहीं होते, उन्हें लिमिट्स नहीं फाइंड करनी आती और Power Series में सबसे पहले आपको रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालना होता है। तो जब आप रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस को फाइंड आउट करते हो तो वहाँ पे आपके पास लिमिट्स का कॉन्सेप्ट यूज होते हैं। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कुछ 10 से 12 लिमिट एक्सप्रेशंस देखेंगे जहाँ पे हम लिमिट्स फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि Power Series की फॉर्म किस फॉर्म की होती है, जैसे ए एन एक्स की पावर एन और एन वेरी कर रहा है आपका 1 से लेके इन्फिनिटी तक। तो उस केस में काफ़ी बार आपको जो, अ, रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालनी होती है वो limit n approaching to infinity a n plus one upon a n, ठीक है, आप इसकी लिमिट फाइंड आउट करोगे। तो बात सेम है, चाहे आप, अ, जैसे काफ़ी बुक्स में ऐसे दिया होगा one upon R limit n approaching to infinity a n upon a n plus one, ये दोनों चीज़ें सेम है, ठीक है, तो कोई फ़र्क नहीं है। बेसिकली हमें लिमिट्स निकालनी है इस केस में। तो ए एन क्या है, ये कोफिशिएंट्स है, जो एक्स की पावर एन है उसके कोफिशिएंट्स है, क्योंकि अगर हम इसे ओपन करेंगे तो आपके पास क्या बनेगा, ए वन, ये जीरो से शुरू होगा, a naught plus a one x plus a two x square plus a three x square x cube up to so on, ठीक है। तो ये Power Series का एक्सप्रेशन आपके पास इस फॉर्म में देखने को मिलेगा और आर का जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है। हम लिमिट्स पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं बेसिकली। अगर आपके पास Power Series इस फॉर्म की है वन अपॉन एन एक्स की पावर एन, तो यहाँ पे ए एन की वैल्यू किसके इक्वल होगी, वन अपॉन एन के इक्वल। तो ए एन प्लस वन किसके इक्वल होगा, one upon n plus one के इक्वल। आपको आर निकालना है, आर का मतलब limit n approaching to infinity a n upon a n plus one की लिमिट निकालनी है, ठीक है। तो ये किसके इक्वल होगी, ए एन की वैल्यू पुट की हमने वन बाई एन और ए एन प्लस वन की वैल्यू पुट की one upon n plus one, तो ये क्या बना, limit n approaching to infinity one upon n upon one upon n plus one. तो फाइनली एक्सप्रेशन क्या देखने को मिला, limit n approaching to infinity n plus one upon n, that is हम इसे ऐसा लिख सकते हैं n upon n plus one upon n, हम इसे लिख सकते हैं one plus one upon n, ठीक है। ये चीज़ सेम चल रही है यहाँ पे, ठीक है, that is limit n approaching to infinity, तो one plus one upon n, तो वन अपॉन एन क्या होगा, जीरो होगा अगर एन इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहे हैं, तो इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, वन। तो पॉइंट टू रिमेंबर क्या है कि अगर आपके पास limit n approaching to infinity है, n plus one upon n है, तो इसका आंसर कितना होगा, वन के इक्वल होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको ये लिमिट याद रखनी है। सेकंड, अगर हम बात करें limit n approaching to infinity n upon n plus one की बात करें, तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसमें limit n approaching to infinity हमने n plus one minus one कर लिया अपॉन एन प्लस वन, तो इसे हम सेपरेट करके लिख सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये आपके पास a माइनस बी हो गया, a minus b upon c, तो इसे स्प्लिट कर दिया हमने, तो स्प्लिट किया तो आपके पास कैसे बनेगा, limit n approaching to infinity n plus one upon n plus one minus one upon n plus one, तो ये बनेगा one minus one upon n plus one, तो ये बनेगा आपके पास वन के बराबर, क्योंकि ये वाली टर्म लिमिट जब इन्फिनिटी पे अप्रोच होगी तो ये जीरो बनेगा, तो one minus zero equal to one. तो सेकेंड लिमिट आपको इसका भी ध्यान में रखना है कि limit n approaching to infinity n upon n plus one की वैल्यू किसके इक्वल होगी, वन के इक्वल होगी। ये सेकेंड लिमिट है आपके पास। फिर नेक्स्ट अगर हम मूव ऑन करें, अगर आपके पास, अ, ए एन की value one upon two n minus one के इक्वल है, तो ए एन प्लस वन की वैल्यू किसके इक्वल होगी, one upon two times n plus one minus one, इसे लिखा जा सकता है two n plus two minus one, और ये किसके इक्वल आ गया, one upon two n plus one के इक्वल। सो अब अगर हम लिमिट फाइंड आउट करें, लिमिट किसकी निकालें, n approaching to infinity a n plus one upon a n की लिमिट, तो ये किसके इक्वल निकलेगी, तो ये आपके पास होगी limit n approaching to infinity a n plus one की लिमिट किसके इक्वल है, one upon two n plus one के इक्वल, ठीक है। और ए एन की वैल्यू किसके इक्वल है, one upon one upon two n minus one के इक्वल, ठीक है। तो इसे लिखा जा सकता है limit n approaching to infinity two n minus one upon two n plus one. Basically, अ, अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, एन कॉमन निकाल लिया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से। सो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में से हमने एन कॉमन निकाला और कैंसिल आउट किया, तो हमारे पास क्या बनेगा, limit n approaching to infinity. तो यहाँ पे एन कॉमन निकाला तो हमारे पास बचा two minus one by n, denominator से एन कॉमन निकाला तो क्या बचेगा, two plus one by n. यहाँ से एन से एन कैंसिल आउट हो गया, तो वन अपॉन एन की लिमिट क्या होगी, इसका आंसर जीरो, इसका आंसर जीरो, तो ये बनेगा आपके पास limit n approaching to infinity two minus zero upon two plus zero, तो finally two by two equal to one. तो इसका आंसर कितना आ गया, इसका आंसर आपके पास आ गया वन। जो ये एक्सप्रेशन था इसकी लिमिट का आंसर आपके पास क्या देखने को मिलेगा, वन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक और लिमिट की, तो वो लिमिट में आपके पास क्या दिया हुआ है, ए एन की वैल्यू दी हुई है आपके पास, अ, फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा, ठीक है। तो मॉड ए एन की वैल्यू क्या निकलेगी, मॉड ए एन कैसे निकलती है, जैसे z की वैल्यू हमें पता है, अगर x प्लस आयोटा y हो तो मॉड z किसके इक्वल होते हैं, it is equal to x square plus y square square root. तो यहाँ पे क्या होगा आपके पास, फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर, तो ये किसके इक्वल बनेगा, पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस, that is one six nine, that is thirteen. तो मॉड ए एन आपके पास थर्टीन आ गया। तो लिमिट आपको किसकी निकालनी पड़ेगी, आर की वैल्यू होती है वो जो लिमिट निकालनी पड़ेगी, limit n approaching to infinity mod a n की पावर वन बाई एन, ठीक है। तो ये बनेगा आपके पास limit n approaching to infinity thirteen की पावर वन बाई एन, थर्टीन की पावर वन बाई एन। तो अब one upon infinity, one upon infinity किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल। तो इसको याद रखने, limit n approaching to infinity thirteen की पावर जीरो, ठीक है। तो ये थर्टीन की पावर जीरो वन आ गया। तो ये जो लिमिट बनी ना आपके पास कि थर्टीन की पावर वन बाई एन की लिमिट कितनी होगी, वन होगी। तो ये थर्ड लिमिट आपको याद रखनी है, ठीक है। तो क्या देखा अभी तक हमने, अभी तक हमने ये देखा कि आपके पास अगर वन अपॉन एन और one upon n plus one दिया हो तो इसकी लिमिट वन निकलेगी आपके पास, n upon n plus one हो तो इसकी लिमिट वन है, अगर two n minus one upon two n plus one है तो उसकी लिमिट वन है, अगर ए एन की पावर वन बाई एन है, जैसे थर्टीन की पावर वन बाई एन है, तो इसकी लिमिट भी आपके पास वन है। नेक्स्ट एक सबसे इंपॉर्टेंट लिमिट की बात करते हैं। आपके पास क्या होगा, जैसे ए एन की वैल्यू आपके पास दी हुई है n upon n plus one की पावर एन दी हुई है, तो हमें लिमिट निकालनी है limit n approaching to infinity a n की पावर वन बाई एन, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं simply limit n approaching to infinity. अब ए एन, ए एन आपके पास है n upon n plus one की पावर एन की पावर वन बाई एन, ठीक है। ये जो वन बाई एन है ये यहाँ पे आ रहा है वन बाई एन, तो ये वन बाई एन इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास क्या बचेगा, limit n approaching to infinity n upon n plus one. और ये हमने ऑलरेडी निकाल ली थी, ये हमने ऑलरेडी निकाली थी ऊपर, तो इसका आंसर फाइनली क्या आ जाएगा, वन के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। ये हमने ऊपर डिस्कस किया था यहाँ पे कि limit n approaching to infinity n upon n plus one one होता है, तो इसका आंसर वन आ गया। नेक्स्ट एक और लिमिट की बात करते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट लिमिट है, ये इससे एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपको पेपर में देखने को मिलते हैं। अगर ए एन की वैल्यू अगर हम बात करें आपके पास है one plus one upon n की पावर एन स्क्वेयर है, ठीक है। आपको क्या निकालना है, limit n approaching to infinity a n की पावर वन बाई एन, ठीक है। तो ये बनेगा limit n approaching to infinity one plus one by n की पावर एन स्क्वेयर की होल पावर, ये बनेगा वन बाई एन।
ठीक है, तो यहाँ पे n square into one by n बनेगा, तो एक एन की पावर कैंसिल आउट हो जाएगी, तो ये बनेगा limit n approaching to infinity one plus one upon n की पावर एक एन बचेगा। ये अपने आप में BSc फर्स्ट ईयर का एक क्वेश्चन बनता है थ्री मार्क्स का। BSc फर्स्ट ईयर में आपने ये वाली लिमिट फाइंड आउट की हुई है। इसका प्रॉपर आंसर हम किसी और वीडियो में देखेंगे, सोल्यूशन कैसे निकालना है, पर फिलहाल के लिए आपको इतना याद रखना है कि इसका आंसर किसके इक्वल होगा, ई के इक्वल। किसके इक्वल होगा, ई के इक्वल। तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखनी है केयरफुली, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर आपके पास ए एन की वैल्यू एन स्क्वेयर है तो ए एन प्लस वन की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, एन प्लस वन का होल स्क्वायर। और अगर हम आर मतलब लिमिट निकालें, limit n approaching to infinity a n upon a n upon a n plus one की लिमिट निकाल लें, तो ये क्या बनेगा, limit n approaching to infinity n square upon n plus one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से क्या बनाओगे आप, limit n approaching to infinity n square upon n square common निकल गया, अंदर क्या बचा one plus one upon n का होल स्क्वायर, ये कैंसिल आउट हो गया आपके पास, और यहाँ से क्या निकला वन अपॉन एन जीरो, ठीक है। तो ये बनेगा आपके पास limit n approaching to infinity one upon one plus zero का स्क्वायर, दैट इज वन, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, अगर ए एन एन स्क्वायर है तो ये वाली जो लिमिट की वैल्यू थी limit n approaching to infinity n square upon n plus one का होल स्क्वायर, सिर्फ आपने ऐसा सोचना है, यहाँ पे दो तीन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, लॉपिटल रूल भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म बन रही है, पर अगर आप कॉमन निकालोगे, कैंसिल करोगे, तब आपके पास लिमिट निकल जाएगी, ठीक है। तो लिमिट का आंसर वन आ रहा है। एक और क्वेश्चन कंसिडर करते हैं, जैसे आपके पास है अगर ए एन की वैल्यू आपके पास है n minus one factorial upon n की पावर एन, ठीक है। अब इसमें ए एन प्लस वन की वैल्यू क्या होगी, ए एन प्लस वन की वैल्यू होगी n plus one minus one factorial upon n plus one की पावर एन प्लस वन, ठीक है। तो अब क्या करना है आपको, लिमिट निकालते हैं हम, लिमिट किसकी निकालें, limit n approaching to infinity a n plus one upon a n की लिमिट निकालते हैं। तो क्या बचेगा आपके पास, ए एन प्लस वन की वैल्यू किसके इक्वल है, n factorial upon n plus one की पावर एन प्लस वन, तो ये किसके इक्वल होगी, limit n approaching to infinity n factorial upon n plus one की पावर एन प्लस वन, और ए एन की वैल्यू किसके इक्वल है, n minus one factorial n की पावर एन।
ठीक है, हमने ये दोनों वैल्यूज पुट कर दी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की। अब इसमें हमने क्या किया, सबसे पहले ऊपर जो एन फैक्टोरियल है, मन की आंखों से देखो, इसे हम लिख सकते हैं n into n minus one factorial, ये कैंसिल हो जाएगा इससे, तो ऊपर बचेगा आपके पास सिर्फ limit n approaching to infinity n into n की power n upon n plus one की पावर एन प्लस वन। ये बचेगा limit n approaching to infinity n की power n plus one upon n plus one की power n plus one. Further अगर हम इसमें देखें limit n approaching to infinity, इसे लिख सकते हैं one upon n plus one upon n की पावर एन प्लस वन, और इसे लिख सकते हैं one upon one plus one upon n की पावर एन प्लस वन। ठीक है, फर्दर इसे लिख सकते हैं वन अपॉन वन प्लस, इसे स्प्लिट कर दिया ये पावर्स को, one plus one upon n, और लिमिट कहाँ पे टेंड हो रही है, एन अप्रोचिंग टू इन्फिनिटी पे, एन अप्रोचिंग टू इन्फिनिटी पे। तो ये वाली लिमिट की वैल्यू आपके पास हो जाएगी one plus one upon n, इसकी वैल्यू हो जाएगी वन, और इसकी वैल्यू की इसके इक्वल होती है ई के इक्वल, तो ये होगा one upon e into one that is equal to one upon e. So काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये वाला क्वेश्चन। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आ रखा है आपके पास, ये लिमिट्स में आपको गलती नहीं करनी है। बेसिकली ये लिमिट्स का जो कंसेप्ट है ये आपका फर्स्ट स्टेप होगा, फर्स्ट स्टेप होगा जो आपके पास एक्सरसाइज नंबर वन है। सो, हम एक और वीडियो में लिमिट्स, जितने भी लिमिट्स के बाकी कॉन्सेप्ट है उन सबको भी गो थ्रू करेंगे ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन स्किप ना हो पाए। कोशिश करनी है कि आपको जो powerseries वाला चैप्टर है, powerseries से सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आते हैं, सिक्स मार्क्स के, मतलब कि तीन मार्क्स के दो क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, दो ही एक्सरसाइज है इसमें, कितनी एक्सरसाइज है, दो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर वन और एक्सरसाइज नंबर टू, और दोनों एक्सरसाइज में समवेयर आपको लिमिट्स का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। जितने भी बेसिक्स हैं वो सारे हम, अ, कवर अप करेंगे ऐसे वीडियोस में। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए Abhyaskul Classes के साथ। अगर आपको कोई डाउट है या आप कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जो नंबर आपको स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है।